डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study with Dular में। तो बच्चों, ये Class 5 का हिस्ट्री बुक है और Ch 14 है। इस चैप्टर का नाम है राष्ट्रीय सुरक्षा और हमारा कर्तव्य। राष्ट्रीय सुरक्षा का अर्थ है देश की सुरक्षा। तो देश की सुरक्षा में कौन से लोग होते हैं और वो किस तरह से देश की सुरक्षा करते हैं और इसमें हमारा क्या कर्तव्य है, इसके बारे में इस चैप्टर में बतलाया गया है। तो इसको हम सरसरी निगाह से थोड़ा बहुत पढ़ लेते हैं, उसके बाद मैं इसका क्वेश्चन आंसर आप लोगों को देख लूँ, दे दूंगा। राष्ट्रीय सुरक्षा एक महत्व का विषय है। किसी भी देश की सीमाओं की सुरक्षा उनकी सेना करती है और हमारे देश का राष्ट्रपति तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति होता है। सेना के तीन अंग होते हैं, ये सेनाएं हैं थल सेना, नौसेना तथा वायुसेना। किसी भी देश में सेना का तीन ही अंग होता है, प्रत्येक अंग का एक प्रमुख होता है। जैसे ही हमारा देश आज़ाद हुआ था तो सबसे पहले जो है पाकिस्तान हमारे देश पर आक्रमण कर दिया था। उसके बाद उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में चीन हमारे देश पर आक्रमण किया था। सन उन्नीस सौ पैंसठ और इकहत्तर में पाकिस्तान द्वारा पुनः आक्रमण हुआ और उस समय भारत की सेनाओं ने पाकिस्तान को हार का मजा चखाया। तो उस समय पाकिस्तान का हार हो जाता है। सैनिकों के प्रशिक्षण के लिए national defence academy, Indian military academy तथा ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी संस्थान है। तो प्रशिक्षण के लिए मतलब उनकी ट्रेनिंग के लिए ये तीन जगह यहाँ पे बतलाए गए हैं, उन्हें प्रशिक्षण दिया जाता है सैनिकों को। इसके आगे यहाँ पे दिया हुआ है, इसमें थल सेना का मुख्यालय दिल्ली में है और थल सेना, जल सेना और वायु सेना ये तीनों का मुख्यालय जो दिल्ली में ही है। तो इसको जो है पांच भागों में बांटा गया है। यहाँ पे पैदल सेना, घुड़सवार, तोपखाना, आपूर्ति तथा इंजीनियरिंग, चिकित्सा, इस तरह से पांच भागों में इसको बांटा गया है। जल सेना का मुख्यालय भी दिल्ली में है और इसको नौसेना को तीन क्षेत्रीय कमानों में विभक्त किया गया है। इस तरह से नौसेना के प्रशिक्षण केंद्र कोचीन और मुंबई में है। विशाखापट्टनम में युद्धपोतों का निर्माण होता है। इन कारखानों में अजय, अक्षय तथा अभय जैसे युद्धपोतों का निर्माण हो चुका है। और वायुसेना के बारे में यहाँ पे दिया हुआ है, तो इसका भी मुख्यालय दिल्ली में ही है और यहाँ पे छः भागों में क्षेत्रीय कमानों में बांटा गया है, पूर्वी, पश्चिमी, दक्षिणी पश्चिमी, मध्य, प्रशिक्षण तथा अनुसरण कमान। इस तरह से आप इसको डिटेल में पढ़ लेंगे। और यहाँ पे बतलाया गया है तकनीकी प्रशिक्षण के केंद्र बंगलोर एवं कोयम्बटूर है। तो यहाँ पे प्रशिक्षण इन लोग को ट्रेनिंग दिया जाता है। यहाँ पे दिया हुआ है हमारे देश ने सुरक्षा के क्षेत्र में कितना प्रगति किया हुआ है। आधुनिक ढंग के शस्त्रों का निर्माण फिरकी पुणे में, मुरादनगर, गाजियाबाद में होता है। सेना के उपयोग के लिए अग्नि, पृथ्वी, आकाश, पिनाक मिसाइलों, मिसाइलों का निर्माण किया जा चुका है। तो ये सब मिसाइलें जो है हमारे देश में निर्मित है। अभी किसी तरह का हमला होने पर इसका उपयोग किया जाएगा। इस पिक्चर में यहाँ पे दिखाया गया है इस तरह का टैंक का निर्माण होता है जो कि फिरकी पुणे में होता है। और यहाँ पे हो गया ब्रह्मोस दिखाया गया है, ये एक मिसाइल है, ब्रह्मोस मिसाइल।
यहाँ पे अग्नि फाइव मिसाइल परीक्षण करते हुए दिखाया गया है। नियमित सेना के अतिरिक्त देश की सीमाओं और आंतरिक सुरक्षा के लिए भारत तिब्बत सीमा पुलिस, सीमा सुरक्षा बल व अन्य अर्धसैनिक बल हैं। प्रत्येक नागरिक जिसकी आयु 18 से 35 वर्ष तक हो, वह निजी व्यवसाय के अतिरिक्त, मतलब वह जो काम कर रहा है उसके अलावा सैन्य प्रशिक्षण भी ले सकता है, मतलब सेना का ट्रेनिंग ले सकता है। इस तरह से देश के जो सैनिक होते हैं वे सिर्फ देश के लिए लड़ते ही नहीं, बल्कि देश की रक्षा करने के लिए अतिरिक्त सेना को समाज सेवा के अन्य कार्यों में भी लगाया जाता है, जैसे कि भूकंप, अन्य प्राकृतिक प्रकोपों के समय लोगों को राहत एवं सहायता पहुंचाना। इस तरह के कई काम हैं। जब नेचुरल डिजास्टर, भूकंप वगैरह जब आता है तो ऐसी स्थिति में सैनिक काम करते हैं, वहाँ पे लोगों को बचाने का काम करते हैं। बाढ़ में भोजन पैकेट गिराना, बाढ़ में बचाव, दुर्घटना में बचाव, भूकंप में सहायता, इस तरह का कई सारा कार्य होता है देश के अंदर जो उन लोगों को करना पड़ता है। देश के बॉर्डर में तो वे काम करते ही हैं, आवश्यकता पड़ने पर वे देश के अंदर भी काम करते हैं। आधुनिक युद्ध प्रणाली में सारा देश प्रभावित हुआ है। युद्ध काल में शस्त्र, खाद्यान्न और कपड़े की आपूर्ति आवश्यक होती है। इसका अभाव हमारी सेना को ना हो या प्रयास करना प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है। यहाँ कर्तव्य के बारे में बतलाया जा रहा है। सभी नागरिक देश के बॉर्डर पे जाकर लड़ नहीं सकते, तो जो लोग लड़ रहे हैं, जो हमारे सैनिक लड़ रहे हैं, उनको किसी तरह का कोई कमी ना आए, इसके लिए हमारा कर्तव्य बनता है देश के प्रति कि हम अपने कर्तव्य को पूरा करें। इसका मतलब है कि हम देश में जो कुछ भी अर्जन करते हैं उसका जो टैक्स भरने का रहता है उसको हम सही समय पे, और जो टैक्स होता है उतना भर दें। तो यहाँ पे वही बतलाया जा रहा है, प्रत्येक नागरिक को नागरिक सुरक्षा तथा प्राथमिक चिकित्सा का भी ज्ञान होना चाहिए, मतलब फर्स्ट एड जिसको बोला जाता है उसका ज्ञान होना चाहिए। देश में असामाजिक तत्वों, विदेशी खुफिया एजेंसियों की जानकारी रखना, उनकी जानकारी प्रशासन को देना प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है। अगर किसी नागरिक को पता चल जाए कि कोई बाहरी विदेशी व्यक्ति यहाँ पे कुछ गलत काम कर रहा है तो उसका खबर जो है हमें प्रशासन को देना चाहिए, ना कि हमें डर के चुप रहना चाहिए। इस तरह से यहाँ पे बतलाया जा रहा है और हमें संकल्पित करना चाहिए अपने देश के प्रति कि हम किसी भी तरह से देश की सुरक्षा का हर वो काम करें जो जरूरी है। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है और इसमें क्वेश्चन दिया हुआ है। वन नंबर में निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें और इसमें टू नंबर में भरने के लिए दिया गया है। तो यहाँ पे भरा हुआ नहीं है, मैं यहाँ पे बतला दे रहा हूँ यहाँ पे क्या होगा। पाकिस्तान ने भारत पर देश में अंतिम बार आक्रमण किया था, तो कब आक्रमण अंतिम बार किया था? तो 1971 में, उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में। यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ फर्स्ट में, चीन द्वारा आक्रमण देश की ओर से किया गया था। तो यहाँ पे सागर, दक्षिण पूर्व, हिमालय दिया हुआ है, तो वो हिमालय की तरफ ही रहता है, तो इसीलिए हिमालय की तरफ से किया था। हिमालय आंसर हो जाएगा इसका। छात्रों को कॉलेज में एनसीसी के माध्यम से देश सैनिक प्रशिक्षण दिया जाता है, तो यहाँ पे हो जाएगा युद्ध का सैनिक प्रशिक्षण दिया जाता है। उसके बाद घर नंबर में जल सेना का मुख्यालय देश है, तो मुख्यालय जो है सभी का, जल सेना, थल सेना, वायु सेना सभी का मुख्यालय दिल्ली में है, तो दिल्ली इसका आंसर हो जाएगा। थल सेना को देश क्षेत्रों में बांटा गया है, तो यहाँ पे हो जाएगा फाइव, पाँच क्षेत्रों में बांटा गया है। और क्वेश्चन नंबर थ्री, सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाएं, तो इसका आंसर क्या होगा? स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत को कितनी बार विदेशी आक्रमणों का सामना करना पड़ा, तो इसका आंसर हो जाएगा फोर, फोर बार यहाँ पे टिक लग जाएगा। चीन ने भारत पर कब आक्रमण किया था, इसका आंसर हो जाएगा नाइनटीन सिक्सटी टू, उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में।
थल सेना, जल सेना तथा वायु सेना तीनों के मुख्यालय कहाँ हैं? इसका आंसर दिल्ली में ये हो जाएगा। युद्धपोतों का निर्माण कहाँ होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा विशाखापट्टनम। युद्धपोतों का निर्माण यहाँ पे होता है। तो मैं आप लोगों को इसका आंसर लिख के भी बतला दे रहा हूँ। यह है चैप्टर 14 का क्वेश्चन आंसर। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। भारत की सेना के कौन से अंग हैं? भारतीय सेना के तीन अंग हैं, थल सेना, नौसेना तथा वायुसेना। सेना के प्रशिक्षण के कौन कौन से केंद्र हैं? सैनिकों के प्रशिक्षण के लिए national defence academy, Indian military academy तथा ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी संस्थान है। दूर तक मार करने के लिए हम कौन सी मिसाइलें बना चुके हैं? दूर तक मार करने के लिए हम अग्नि, पृथ्वी, आकाश, पिनाक मिसाइलें बना चुके हैं। स्वतंत्रता की प्राप्ति के बाद किसने भारत पर आक्रमण किया? स्वतंत्रता की प्राप्ति के तुरंत बाद पाकिस्तान ने भारत पर आक्रमण किया। विशाखापट्टनम में कौन सी सेना के लिए क्या बनाया जाता है? विशाखापट्टनम में जल सेना के लिए युद्धपोतों को बनाया जाता है। इन कारखानों में अजय, अक्षय और अभय जैसे युद्धपोतों को बनाया जा चुका है। क्वेश्चन नंबर टू, जिसका आंसर मैं बतला चुका हूँ, यहाँ पे लिखा हुआ है नाइनटीन सेवेंटी हिमालय युद्ध का दिल्ली फाइव और सही विकल्प का यहाँ पे इसका आंसर दिया हुआ है, डायरेक्ट इसका आंसर दिया हुआ है, तो आप यहाँ पे देखकर अपने बुक में लगा सकते हैं। यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।